आज की यह वीडियो Geography यानी कि भूगोल की महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है। जो भी हमारे छात्र व छात्राएं 2024 और 25 के सेशन में परीक्षाएं देने वाले हैं, उनके लिए बहुत ही हार्ड लेवल की परीक्षा यदि आप परीक्षा देने वाले हैं कल परसों, तो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो आपके एग्जाम में पिछले साल कई बार पूछे जा चुके हैं और इस बार भी आने की संभावना है। तो बिना देरी के वीडियो को हम शुरू करते हैं और एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा। मैं गारंटी लेता हूं कि आप अगर इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं और जो जो मैं क्वेश्चन आपको सिलेक्ट कराऊंगा उसको आप तैयार कर लेते हैं तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। और इस वीडियो में क्वेश्चन है और उसका आंसर भी है, ये नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन है, क्वेश्चन आंसर दोनों है और हम आपको बताएंगे कौन कौन से तैयार करके जाना है, वो आप देख ध्यान से सुनिएगा बस, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का एक हम model paper आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करेंगे, उससे आपको पता चलेगा कि भैया किस प्रकार का पेपर आ रहा। उसके बाद क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी जानकारी लिखी है भैया, पढ़ लीजिए। BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर है, ठीक है। Geography सब्जेक्ट है, प्रश्न पत्र का नाम है यानी कि पेपर का नाम है फिजिकल Geography, 75 नंबर का पूर्णांक होता है। सबसे पहले, पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, देख लीजिए कि भैया कौन कौन से इस model paper से आपके परीक्षा में प्रश्न आ सकते हैं। उसके बाद नीचे हमने जो क्वेश्चन आंसर की सीरीज तैयार की है पूरी की पूरी आपको हम दे रहे हैं, ठीक है। मतलब कि इसमें से बता रहे हैं कौन कौन से आ सकते हैं, तो एंड तक बने रहिएगा अगर आप वाकई में परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं तो, ठीक है। पहला प्रश्न कह रहा है कि भूवैज्ञानिक समय सारणी को कितने कल्पों एवं युग्मों में बांटा गया। ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्रोड क्या है, ये कभी कदार आ जाता, हमेशा नहीं आता, तो क्रोड के बारे में आप तैयार कर सकते हैं, फिर नहीं, ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि कई बार परीक्षा में आ चुका है कि भूकंप मूल एवं भूकंप, भूकंप अभिकेंद्र किसे कहते हैं, या फिर भूकंप मूल एवं भूकंप अभिकेंद्र में क्या डिफरेंस है, ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है और आपके लिए महत्वपूर्ण है। इन सभी का उत्तर, इन सभी प्रश्नों का उत्तर नीचे हमारी जो पीडीएफ है उसमें दिया गया है, लेकिन पहले हम आपको बता तो दें कौन-कौन से प्रश्न महत्वपूर्ण है, वो पहले आप लोग जान लीजिए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि भौतिक भूगोल की परिभा-, परिभाषा दीजिए या भौतिक भूगोल को परिभाषित कीजिए। तो सिंपल सा भैया, यही आपके प्रश्न पत्र यानी कि क्वेश्चन पेपर का नाम यही है, फिजिकल Geography यानी भौतिक भूगोल। तो सिंपल सा प्रश्न है और सिंपल सा क्वेश्चन भी है और 100% गारंटी है कि ये प्रश्न आएगा, क्योंकि यही आपके प्रश्न पत्र पेपर का नाम है, तो इससे संबंधित क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, गारंटी वाला। तो आपके कम से कम कितने नंबर पर पक्के हो गए, कम से कम आपके देखिए 5 से 10 नंबर पक्के हो जाएंगे इस प्रश्न का उत्तर तैयार करने पे, ठीक है। तो इसका भी उत्तर नीचे दिया गया है। अगला प्रश्न है कि बहिर्जात शक्तियां क्या हैं, ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि डेल्टा को परिभाषित की मतलब कि परिभाषा दीजिए, कई बार आ चुका है परीक्षा में डेल्टा, ठीक है, और काफी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन में कई बार रिपीटेड है, तो ध्यान रखेंगे इसको, ओके।
बरखान, बरखान ये कभी कदार आता तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि वायुमंडल की कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों को सोख लेती, बहुत ही पॉपुलर है, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इससे साबित होता कि आपकी परीक्षा जो लगी है कल परसों, उसमें भी ये आने ही वाला है, श्योर है, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल की विभिन्न परतें, यानी कि जो वायुमंडल होता है इसमें बहुत सारी परतें हैं, होती हैं, तो उन परतों का नाम लिखना है बस आप लोगों को, ठीक है। तो इसका भी उत्तर नीचे दिया गया है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में आ चुका, ऐसी कोई परीक्षा छूटी ना हो, मतलब कि ऐसी कोई परीक्षा आज तक हुई ही नहीं जिसमें ये प्रश्न ना आया हो, सब में आता है, ठीक है। अगला भी प्रश्न उसी तरह सेम टू सेम है, हमेशा आने वाला क्वेश्चन ज्वार भाटा, जो कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ये ज़्यादातर लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में देखने को मिलता है, कभी-कभी अति लघु उत्तरीय में भी आ जाता है, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन पक्का फंसता ही फंसता है। तो इस प्रकार के आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे अति लघु उत्तरीय में, ठीक है। जो जो महत्वपूर्ण थे अति लघु उत्तरीय से संबंधित उनके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब हम बढ़ते हैं लघु उत्तरीय की ओर। लघु उत्तरीय में कौन कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, पूरी दिशा निर्देश यहाँ पर दी जाती है कि कितने प्रश्न का, मतलब कि जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो ऐसे ही पेपर मिलेगा, तो उसमें लिखा रहेगा कि कितने प्रश्न का, मतलब कितने क्वेश्चन का उत्तर देना है और कितने शब्दों में देना है, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, ये पूरी जानकारी आपको वहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है, बहुत ही हार्ड लेवल का है, गारंटी वाला, फंसेगा, इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए, आपकी कम से कम पाँच से दस नंबर पक्के हो गए। लिखा है कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित किसी एक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। ये गारंटी वाला क्वेश्चन है, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित एक प्रश्न पक्का फंसेगा फंसेगा और आप लोगों के कम से कम पाँच से दस नंबर पक्के हो जाएंगे, तो तैयार जरूर करके जाइएगा, इसका भी उत्तर नीचे दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विवेचना कीजिए। किस चीज की? आंतरिक, आंतरिक, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही टॉप लेवल का, कई बार आ चुका है और इस बार भी गारंटी है, आएगा ही आएगा, ठीक है, तैयार कर लेंगे। इसका भी उत्तर नीचे दिया गया है, पहले देख लीजिए इसमें से कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे वो हम आपको बता रहे हैं। अगला है कि प्राट के विचारों के संबंध में भू संतुलन की व्याख्या कीजिए। तो ध्यान से सुनेंगे, इतना हटा दीजिए, ये कोई गारंटी नहीं कि आएगा, लेकिन इतना हटा दीजिए, इतना आपको तैयार करना है कि भू भू संतुलन क्या है। भू संतुलन ये अति लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है और लघु उत्तर में भी कभी-कभी देखने को मिलता है, तो भू संतुलन आपको तैयार करना है बस। भूकंप जो कि गारंटी वाला क्वेश्चन, एक भी परीक्षा ऐसी गई नहीं हो जिसमें भूकंप से जुड़ा क्वेश्चन आया ना हो। तो भूकंप किसे कहते हैं आप सभी को नीचे अच्छे समझाया गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हार्ड लेवल का है, कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका है। और इसके कुछ भाई जब भूकंप आएगा तो क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं, क्या-क्या, ठीक है, इंपैक्ट पड़ता है, उसके बारे में आपको लिखना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि वलित पर्वतों का जन्म भूसन्नतियों से हुआ है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। तो ये पूरा का क्वेश्चन मतलब कि यहाँ पर हटा, ये वर्ड लीजिए भूसन्नत, ये किसे कहते हैं, भूसन्नत किसे कहते हैं, ये आपको तैयार करना बस, ठीक है, और बाकी कुछ नहीं।
अगला क्वेश्चन भी बहुत ही टॉप लेवल का, हार्ड लेवल का है कि शैलों का वर्गीकरण कीजिए तथा आग्नेय शैलों की उत्पत्ति तथा विशेषताओं की विवेचना कीजिए। शैलों और आग्नेय जो चट्टानें होती है, अगले जो शैलें होती हैं, इनसे जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा पक्का है, ध्यान से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला कि पवन एवं वायु दाब में क्या संबंध है, पवन संचार पर वायुदाब के क्या क्या प्रभाव की, मतलब कि वायुदाब की प्रभाव की व्याख्या करना है। ये क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, अस्सी प्रतिशत महत्वपूर्ण है, मतलब कि आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, ठीक, कभी कभार आता है, इसलिए भी बोल रहा हूँ, ओके। वायु राशियों का वर्गीकरण कीजिए, ये भी क्वेश्चन कभी कभार आता है, हमेशा नहीं आता, तो आपकी इच्छा है तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। जो हंड्रेड परसेंट आएगा उसको मैं हंड्रेड परसेंट बताऊंगा, तो इसको जरूर तैयार करके जाइए और वो आपकी परीक्षा में फंसता भी है, ठीक है। अब आपको कुछ दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दीर्घ उत्तर में हम आपको बता दे रहे हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण है। पहला इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है, ये कभी कभार आता है। अपर्दन चक्र, ये गारंटी वाला क्वेश्चन हमेशा फंसता ही फंसता है। अपर्दन चक्र से क्या तात्पर्य है, हमेशा फंसता है। उष्णकटिबंधीय पर्वतों की, ठीक है, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की व्याख्या कीजिए, तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। अगला कि प्रवाल भित्तियां की उत्पत्ति व प्रकार बताइए, ये भी कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। पढ़ लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहे, क्या पता फंसी जाए, और इस बार दो हज़ार तेईस और चौबीस में आया है तो आप लोग देख लीजिए खुद ही, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर वाली फ्रीज की ओर, ओके। पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे, वायुमंडल से जुड़ा क्वेश्चन ऊपर model paper में पूछा गया था ना, देख लीजिए उसी को उत्तर है, ठीक है। वायुमंडल किसे कहते हैं या वायुमंडल की परिभाषा दीजिए, तो ध्यान से सुनेंगे, पृथ्वी के चारों ओर एक ऐसा आवरण जिसमें प्रविष्ट होते ही कोई भी अंतरिक्ष का पदार्थ, उल्का पिंड आदि स्वयं ही नष्ट हो जाते हैं, ठीक है, आदि, ठीक है, स्वयं ही नष्ट हो जाते हैं। पृथ्वी का यह आवरण गैसों का बना है। पृथ्वी के इस चारों ओर के गैसीय आवरण को वायुमंडल कहा जाता है। यानी कि पृथ्वी जो है वो चारों ओर से एक आवरण से घिरी है, ठीक है, जिसमें जिसमें विशिष्ट होते ही कोई मतलब जिसमें प्रवेश ही होते ही कुछ विशिष्ट आपको अंतरिक्ष पदार्थ देखने को मिलेंगे, ठीक है। अंतरिक्ष पदार्थ, उल्का पिंड आज स्वयं ही नष्ट हो जाते हैं। पृथ्वी का वह आवरण मतलब कि जहां पर पृथ्वी का वह आवरण मतलब चारों ओर जहां पर गैसें हों, ठीक है, आवरण जो गैसों का बना हो, पृथ्वी के इस चारों ओर जो गैसीय आवरण होता है, ठीक है, भाई पृथ्वी के चारों ओर जो बहुत सारी गैसें होती हैं, इन्हीं के जो आवरण को पृथ्वी इसके आगे बहुत सारी, ठीक है, चारों ओर क्या है, गैसें हैं, तो इन्हीं के पूरे के पूरे के जो आवरण होता है, गोल होता है, इसी को हम लोग वायुमंडल कहते हैं। सिंपल सी बिल्कुल परिभाषा, बाकी इसकी परिभाषा तो अलग अलग हमारे विद्वानों के अनुसार अलग अलग है, लेकिन मेरे अनुसार यही सिंपल परिभाषा है, ठीक है, ओके। उसके बाद एक प्रमुख विद्वान है, प्रमुख जो हमारे एक, ठीक है, इन्होंने कहा कि सबिंद्र सिंह इनका नाम है, सबिंद्र सिंह, इन्होंने कहा है वायुमंडल के बारे में कि पृथ्वी के चारों तरफ कई सौ किलोमीटर की मोटाई में प्राप्त गैसीय आवरण को वायुमंडल कहा जाता है, यानी कि पृथ्वी, जैसे कि पृथ्वी है, ठीक है, ये पृथ्वी है, पूरी पूरी पृथ्वी कैसी है, गोल है, ठीक है। तो पृथ्वी के चारों ओर, ठीक है, कई सौ किलोमीटर की जो मोटी जो गैस की परत होती है, ठीक है, गैस का आवरण होता है, आवरण, ठीक है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं, ठीक है। वायु का मतलब हवा, मंडल का मतलब एक तरीके से ग्रुप, यानी कि बहुत सारे जो हवाएँ होती हैं उनका मंडल, समूह, ग्रुप, ठीक है, इस प्रकार लिखेंगे। सिंपल सा परिचय, ठीक, बेसिक आपकी भाषा में, देहाती भाषा में बिल्कुल, ठीक है, ओके। अगले प्रश्न की ओर बढ़े। अगला प्रश्न है कि भैया सूर्य तप से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में बताइए। तो सूर्याभिताप और ऊर्जा या सौर शक्ति उस ऊर्जा को कहते हैं जो प्रकाश एवं ऊष्मा के रूप में धरातल को प्रकाश की गति से एवं लघु तरंगों के रूप में सूर्य से प्राप्त होती है, इसे सौर विकिरण भी कहते हैं, यानी कि सौर तप को हम लोग, ठीक है, सौर विकिरण भी कहते हैं। तो ध्यान से इसका उत्तर फिर से समझते हैं। पहले तो जान लीजिए सूर्य तप को कई सारे अन्य नाम से जानते हैं, ठीक है, जैसे सूर्याभिताप, सूर्य, ठीक है, सूर्य तप को, सूर्य तप को सूर्याभिताप के नाम से भी जानते हैं, सौर ऊर्जा के नाम से भी जानते हैं, सौर शक्ति के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, तीनों नाम एक ही, चारों नाम एक ही है, ठीक है। तो सूर्य, ठीक है, सौर ऊर्जा या फिर सौर तप, ठीक है, उस ऊर्जा को कहते हैं, उस एनर्जी को कहते हैं जो प्रकाश, यानी कि जो ऊपर से प्रकाश आता है सूर्य से, ठीक है, एवं ऊष्मा के रूप में धरातल को प्रकाश की गति, प्रकाश की गति और लघु तरंगों के रूप में सूर्य से प्राप्त होती है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, सौर विकिरण कहते हैं, जो सूर्य से प्राप्त होती है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, सौर विकिरण भी कहते हैं और सौर तप भी कहते हैं, सौर ऊर्जा भी कहते हैं। ये सिंपल सी परिभाषा, बाकी आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। परिभाषा अलग अलग विद्वान के अनुसार प्रस्तुत है, जैसे कि केंड्रयू ने कहा कि भैया सूर्य से वायुमंडल में निरंतर विकिरित ऊष्मा को सूर्य तप कहा जाता है। वहीं पर वाय, ठीक है, वायरस, ठीक है, वायरस है जो विद्वान है, इन्होंने कहा कि पृथ्वी की सतह पर प्रत्यक्षतः प्राप्त और, ठीक है, पृथ्वी की सतह पर प्रत्यक्षतः प्राप्त सौर विकिरण की दर को सौर तप कहते हैं, ठीक है। तो आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है। वायुमंडलीय दाब, वायुमंडल से जुड़ा एक दो क्वेश्चन आते हैं हमेशा, इस बात का ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन कह रहा है कि वायुमंडलीय दाब से आप क्या समझते हैं। तो वायुमंडल में पाई जाने वाली गैस या फिर बहुत सारी जो विभिन्न प्रकार की गैसें होती हैं उसमें, ठीक है, अन्य तत्व भी पदा, मतलब कि उसमें जो होते हैं अन्य भी बहुत सारे तत्व होते हैं, ठीक है, गैस में तो अन्य तत्व होते हैं वो भी एक पदार्थ हैं, ठीक है। और पदार्थ में भार एवं भार के कारण दबाव की स्थिति पाई जाती है। इसी वायुमंडलीय दाब को संक्षेप में वायुदाब भी कहते हैं, ठीक है। यह वायु के पदार्थ होने से उन, उसकी भौतिक दशा की स्थिति वायु के विशाल विस्तारण के कारण, जो कि हमारे चारों ओर हजारों किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है, उसमें निश्चित भार होता है। पृथ्वी की सतह समुद्र तल पर प्रति वर्ग सेंटीमीटर वायु का भार 2.7 किलोग्राम है। इस प्रकार समुद्र तल पर एक घन फुट वायु का भार लगभग एक दशमलव, ठीक है, पच्चीस औस होता है। मनुष्य एवं सभी जीवों को वायु दाब का पता ठीक उसी प्रकार नहीं चलता है जिस प्रकार मछली को पानी के भार का पता नहीं चलता। इस बात को ध्यान रखेंगे। जैसे कि वायु दाब आप लोगों की होती है चारों ओर, ठीक है, लेकिन आपको पता नहीं चलता, ठीक है, उसके भार का। उसी तरह जैसे मछली पानी में रहती तो उसका भाई नीचे रहती उसको नहीं, भाई पानी तो ऊपर बहुत रहता तो उसका भार ही तो रहता, लेकिन मछली को नहीं पता चलता कि वो बाहर है, हमारे ऊपर लोड है, ठीक है। उसी तथा इंसान को भी नहीं पता चलता कि वायु दाब जो हमारे ऊपर मतलब कि दबाव बना रहा है या फिर हमारे ऊपर भार है। तो इस प्रकार बेसिक परिभाषा लिखेंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। वायु राशियाँ कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। वाताग्र किसे कहते हैं? ये अति लघुत्तरीय में ज़्यादा आता है, कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता तो भी इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन बेसिक से एकदम सिंपल परिभाषा है, ठीक है। वायु राशियों का लघु रूप यानी कि वायु राशियाँ जो होती हैं उनका छोटा रूप वाताग्र कहलाता है, बस, ठीक है, इतना लिख देंगे। वायु राशियों का लघु रूप, छोटा रूप वाताग्र कहलाता है। अगला पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आ चुका है कि चक्रवात किसे कहते हैं। सामान्य रूप में चक्रवात वह चक्करदार हवाएं होती हैं जिनके मध्य में गर्म वायु होने के कारण निम्न वायुदाब तथा चारों ओर ठंडी वायु होने के कारण उच्च वायुदाब मिलता है। उनके चारों ओर सकेंद्रीय विलय होते हैं जिन्हें वायुदाब रेखाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। आप इस प्रकार ध्यान से सुन लीजिएगा उत्तर ताकि आपको समस्या ना हो। जो चक्रवात होता है ये मतलब कि चक्करदार हवाएं होती है, जैसे कि आप लोग कभी नहीं देखते हैं, कभी कि पूरब से, पश्चिम से, उत्तर से, दक्षिण, कभी चारों तरफ से मतलब कि हवाएं चलने लगती हैं, कभी इधर से कभी उधर से। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? चक्रवात कहेंगे, ठीक है। जिनके मध्य में गर्म वायु होने के कारण, मतलब कि भाई जब चारों तरफ थी कभी कभी गर्म हवा हो जाती है, ठीक है, तो गर्म हवा होने के कारण निम्न वायुदाब तथा चारों ओर ठंडी वायु होने के कारण, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, निम्न वायुदाब तथा चारों ओर ठंडी वायु होने के कारण उच्च वायुदाब मिलता है, जिनके चारों ओर सकेंद्रीय विलय होते हैं, जिन्हें वायुदाब रेखाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, इसी को हम चक्रवात कहते हैं, ठीक है। इस प्रोसेस को अलग-अलग विद्वान के अनुसार अलग-अलग परिभाषा भी, जैसे कि टी वार्था ने कहा कि चक्रवात अपेक्षाकृत निम्न वायुदाब के वे क्षेत्र हैं जो कि सकेंद्रीय समदाब रेखाओं से घिरे होते हैं, ठीक है। और स्ट्रेलर के अनुसार भी परिभाषा आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाहिनी वर्षा से आप क्या समझते हैं, ठीक है, कभी कदार आता, आप ये लघु उत्तरे में आता, कभी कदार हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। प्रकरण जो है ये भी क्वेश्चन अति लघु उत्तर में ज़्यादा आता, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन उसी प्रकार का संवाहन के बारे में बताइए, ठीक है, ये भी कभी संवहन के बारे में कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ताप प्रतिलोम किसे कहते हैं, ये भी मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सब क्वेश्चन आपके आज के एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण है, जो आपके कल परसों जब भी एग्जाम हो उसके लिए, ये आपके आपके इन फ्यूचर काम आने वाले हैं। अगर आप पढ़ाई करते हैं, फिर किसी लाइन में प्रिपरेशन करते हैं, तैयारी करते हैं, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। मानसून की परिभाषा बताइए या फिर मानसून किसे कहते हैं। तो मानसून जो शब्द है अरबी भाषा के मौसम शब्द से बना है, ध्यान से सुनेंगे, मानसून शब्द अरबी में एक भाषा है जिसके मौसम शब्द से बना है, जिसका तात्पर्य यानी मत, मतलब होता है, ठीक है, मौसम से लिया जाता है, यानी कि जो आप लोगों का वेदर रहता है, ठीक है। ये ऐसी हवाएँ हैं जो वर्ष में अपनी दिशा मौसम के अनुसार बदलती हैं। मानसूनी प्रदेशों में हवाएँ प्रत्येक छः महीने में या फिर छः माह में अपनी प्रवाहित दिशा के बिल्कुल विपरीत हो जाती हैं, यानी कि कभी इधर से चलती हैं, कभी उल्टा, कभी सीधा, ठीक है। यह पौने गर्मियों में दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से, ठीक है, यह पौने यानी कि ये हवाएँ गर्मियों के सीजन में दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम पे तथा सर्दियों में उत्तर पूर्वी मानसून के नाम पे जानी जाती हैं, ठीक है। ये कुछ जो हवाएँ होती हैं जिनको मानसून के नाम से भी लोग जानते हैं, ठीक है। को ध्यान रखेंगे, ये हवाएँ जो है ना, ठीक है, ये जब गर्मी पड़ती है तो ये दक्षिण से पश्चिम में ज़्यादा ये हवाएँ प्रवाहित होती हैं, ठीक है, तो इसको हम दक्षिण से पश्चिम मानसून के नाम पे जानते हैं। और फिर सर्दी जब आती है यानी कि ठंडी, जैसे ये सीजन चल रहा है, ठीक है, तो इसमें उत्तर से पूर्वी चलता है, ठीक है, तो इसको हम उत्तर पूर्वी मानसून के नाम से जानते हैं, ठीक है। ओके, तो गर्मियों में दक्षिण से पश्चिम चलता है, सर्दियों में उत्तर से पूरब चलता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। महाद्वीपीय मग्न तट किसे कहते हैं, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। महासागरीय धारा क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके बारे में जरूर जानते हैं। जिस प्रकार भूमि पर नदियों में पानी बहता है, ध्यान से सुनेंगे, जिस प्रकार भूमि पर नदियों में पानी बहता है उसी भांति महासागरों में भी कई कारणों से प्रभावित होकर विशेष दिशा एवं विशेष मार्ग में जब विशेष गुण वाला ठंडा या गर्म पानी बहने लगता है तो उसे धारा कहते हैं। ध्यान से सुन लीजिए, जिस प्रकार भूमि पर नदियों में पानी बहता है, सेम उसी प्रकार महासागरों में भी कई कारणों से प्रभावित होकर विशेष दिशा में एक, एक किसी दिशा में, ठीक है, या फिर विशेष मार्ग में, ठीक है, विशेष गुण वाला जो ठंडा और गर्म पानी बहने लगता है तो इस हम प्रोसेस को धारा कहते हैं। धाराएँ महासागर की सबसे महत्वपूर्ण, प्रभावशाली एवं सभी सागरों में व्याप्त गति है, जिसको हम महासागरीय धारा कहते हैं, ठीक है। आप लोग नदी में जब जाते हैं या फिर कहीं पर जाते हैं तो बोलते हैं कि पानी इस धारा में बह रहा, पानी की धार ये है, यहाँ पर जा रहा, पानी की उधार वो है, ठीक है, ऐसे बोलते नहीं, तो वही बात है यहाँ पर। और इसकी परिभाषा एक प्रमुख विद्वान है, इन्होंने दी है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, महत्वपूर्ण है। तरंग किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
तरंग उसे कहते हैं कि पवन यानी कि जो हवा होती है, हवा के सतत प्रवाह यानी कि लगातार जो बहती है हवा तथा अन्य शक्तियों के कारण सागरीय जल में संचलन या गति उत्पन्न होती है। इन शक्तियों के प्रभाव से कभी सागरीय जल आगे बढ़ता है तो कभी पीछे हटता है। वह नदी के जल की तरह अपना स्थान नहीं छोड़ता है, वरन सागरीय जल के आगे बढ़ने तथा पीछे हटने में सागरीय जल के कण अपने ही स्थान पर वृत्ताकार रूप में संचलन करते हैं। सागरीय जल के क्रमिक रूप से उठने तथा गिरने को तरंग कहते हैं। आप लोग देखते हैं कि नदी में बोलते हैं कि नदी में तरंग आ गई, समुद्र में तरंग आ गई, ठीक है। अचानक से आप लोग देखते नहीं, कहीं कहीं आप लोग बीच पे लोग जाते नहीं तो पानी अचानक से आया बहुत तेज, बहुत मतलब कि पानी इतने फास्ट में आया ऊपर तक, ठीक है, उठ गया, ठीक है। और कभी कभी पानी मतलब कि जब उठ गया उसके बाद जब नॉर्मल हुआ, ठीक है, तो पीछे फिर आ गया पानी, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, तरंग कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि आप यहाँ पर हैं, ठीक है, और यहाँ पर पानी नहीं है, ठीक है, और अचानक से पानी आया बहुत तेज़ से और पानी आपके ऊपर से लेकर यहाँ तक आ गया, ठीक है, जबकि पानी नदी में यहीं तक है, लेकिन जब तरंग आती है तो आप यहाँ पर हैं और पानी मान लीजिए यहीं तक है, ठीक है, समुद्र में, लेकिन जब तरंग आती है तो ये जो लिमिट है ये क्रॉस करके आप तक पहुँच के आपके आगे भी चली जाती है, उसके बाद फिर थोड़ी देर में पीछे लौट जाती है। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, तरंग कहेंगे, ठीक है, ओके। और महासागरीय निक्षेप किसे कहते हैं, कम महत्वपूर्ण है। बायोम किसे कहते हैं, ये कभी कभी आ जाता है तो लघुत्तरीय में, तो इसके बारे में आप लोग जानकारी ले लीजिए थोड़ी, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा समय है, है नहीं तो हम लोग ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, आप लोग पढ़ लीजिए। कुल मिला के कभी कभार फंसता पर पर है जरूर। उत्पादक तथा उपभोक्ता का अर्थ, ठीक है, ये भी कभी कभार आता है, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। जैविक अनुकरण, ये भी मेरी रिकॉर्डिंग महत्वपूर्ण है, इसलिए इग्नोर कर देंगे, ठीक है। पादपों के मिश्रण, ये भी कभी कभार आता है, हमेशा नहीं आता, तो इसको भी इग्नोर कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न, ये जो प्रश्न है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये ज़्यादातर क्वेश्चन आता है तो लघुत्तरे में, ठीक है, कि भूगोल के पिता यानी कि Geography का जो पिता है, फादर है, वो किसे कहा जाता है। तो सर्वप्रथम यूनानी विद्वान जिनका नाम है यूरो, ठीक है, ई इरेटोस्थनीज, इरेटोस्थनीज ने भूगोल को धरातल के एक विशिष्ट विज्ञान के रूप में मान्यता दी, जिसे भूगोल के मतलब जिन्हें या फिर जिसे भूगोल के पिता की संज्ञा दी गई, यानी कि इरेटोस्थनीज को फादर ऑफ Geography कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, ये पॉइंट आप परीक्षा में जरूर लिख कर आएंगे, ठीक है, ओके, ठीक है। इरेटोस्थनीज ने Geography यानी कि भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। भूगोल के आधुनिक स्वरूप की नींव जो है वो 1750 से 1850 ईस्वी के मध्य पड़ी। इस काल के प्रतिनिधि विद्वान हम्बोल्ट तथा रीटर थे। इन्होंने अपनी पूर्व पीढ़ी के जर्मन विद्वान और भौगोलिक संकल्पनाओं के आधार पर ही आधुनिक भूगोल की नींव रखी यानी कि शुरुआत की है। अतः इन्हें आधुनिक भूगोल का संस्थापक या जनक कहा जाता है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है।
और जी अपना पृथ्वी ग्रह है, इसको अनोखा ग्रह भी को कहा जाता है, इसके बारे में बताइए, ठीक है। तो पृथ्वी को अनोखा ग्रह क्यों कहा जाता है, पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ध्यान से सुनेंगे। सौरमंडल के सभी ग्रहों एवं उपग्रहों में केवल पृथ्वी पर ही पूर्ण रूपेण जीवन संभव है, यानी कि जो हमारे सौरमंडल में बहुत सारे ग्रह हैं, ठीक है, तो इन सभी ग्रहों में से सिर्फ एक पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहाँ पर जीवन संभव है, ठीक है, पूर्ण रूप से, इसीलिए पृथ्वी को अनोखा ग्रह कहते हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे। जैसे क्वेश्चन आ जाए कि पृथ्वी को अनोखा ग्रह क्यों कहते हैं, तो सिंपल सा वन लाइनर उत्तर आप लिखेंगे कि सौरमंडल के बहुत सारे ग्रहों एवं उपग्रहों में सिर्फ एक पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहां पर पूर्णतया या पूर्ण रूप से जीवन संभव है, इसलिए इसको हम यानी कि इसलिए हम पृथ्वी को अनोखा ग्रह कहते हैं। वन लाइन में ऐसा ही उत्तर देंगे, पूरे नंबर मिलेंगे। एग्जामर आपको ऐसे फेंक के नंबर देगा कि ले जाओ भैया, आपने बहुत अच्छा लिखा परिभाषा। फिर लिखना है कि पृथ्वी सूर्य से चौदह करोड़, ध्यान से सुनेंगे, पृथ्वी सूर्य से चौदह करोड़ छियानबे लाख किलोमीटर दूर पर है। ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि पृथ्वी से सूर्य की दूरी बताइए, तो आपको इसी प्रकार लिखना है कि पृथ्वी से, ठीक है, सूर्य या फिर पृथ्वी से सूर्य या सूर्य से पृथ्वी की जो दूरी है वो चौदह करोड़ छियानबे लाख किलोमीटर दूर है, ठीक है। तो ये उत्तर आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। पृथ्वी के विषुवत रेखीय व्यास 12,700 किलोमीटर है और ध्रुवीय व्यास जो है, ठीक है, वो है 12,719 किलोमीटर, ठीक है। पृथ्वी का क्षेत्रफल जो है, क्षेत्रफल वो उनचास करोड़ पच्चीस लाख वर्ग किलोमीटर है। इस बात को ध्यान रखेंगे, जिसमें सात महाद्वीप है। ध्यान से सुनेंगे, कोई पूछ ले कि भैया पृथ्वी पर यह क्वेश्चन ही आ जाए कि पृथ्वी पर कितने महाद्वीप हैं, तो आप लिखेंगे कि पृथ्वी पर सात महाद्वीप हैं। फिर क्वेश्चन आ जाए कि पृथ्वी पर कितने महासागर हैं, या फिर क्वेश्चन आ जाए कि भारत में कितने महासागर हैं, या फिर पूछ ले कि विश्व में कितने महासागर हैं, तो वहां पर आप क्या लिखेंगे, पांच महासागर हैं। पृथ्वी पर कितने महासागर हैं, पांच महासागर हैं, सात महाद्वीप हैं। और पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सॉरी कभी इधर शुरुआत इधर से होती है उदय, फिर इधर आ जाता है आगे से पीछे, लेकिन वो अपने स्थान पर स्थिर है। जो पृथ्वी है ये घूमती है जिस पे आप लोग हैं, लेकिन आपको पता नहीं चलता। इसको आप लोग जब फिजिक्स पढ़ेंगे तो उसमें पता चलेगा, ठीक है। और ध्यान से सुनेंगे, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, ठीक है, सिक्स, ठीक है, अ, मतलब कि सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है, अ, डिग्री का कोण बनाती है। पृथ्वी अपनी धुरी पर तेईस घंटा तथा छप्पन मिनट में एक चक्कर पूर्ण करती है, तभी सुबह से शाम होती है, ठीक है। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। कहाँ से घूमती है? पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और इसी प्रकार घूमती हुई, ठीक है, तीन सौ दिनों में सूर्य का एक चक्कर लगा लेती है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर है। इस प्रश्न में, इस प्रश्न में कई सारे प्रश्नों के उत्तर इंक्लूड थे। देखिए आप लोगों को मैंने बता दिया, ठीक है, कि कितनी दूरी पर है, कि मतलब कि पृथ्वी को अनोखा ग्रह क्यों कहते हैं, कितने महासागर हैं, कितने महाद्वीप हैं, ठीक है, और कौन घूमता है, ठीक है, और कितने दिन में कौन चक्कर, बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मिले, ठीक है। अगला क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है इसलिए फोकस नहीं करेंगे। सियाल परत ये भी इतना महत्वपूर्ण है। भूपर्पटी कई बार प्रश्न आ चुका है, इस पर आपको जरूर फोकस करना है, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। ऊपरी तथा मध्यम परत को मिलाकर आर्थर होम्स ने पपड़ी का नाम दिया है। इस परत में सियाल की संपूर्ण परत तथा सीमा की ऊपरी परत को सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट आता है, आप अपने अनुसार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। भूकंप की उत्पत्ति की प्राचीन विचारधारा को स्पष्ट कीजिए, कई बार परीक्षा में आने वाला क्वेश्चन है, हार्ड लेवल का है, तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ज्वालामुखी भी बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन भैया, सब आपका फिजिकल Geography तो ये सब क्वेश्चन सिंपल सा है कि आएगा ही आएगा, ठीक है। ज्वालामुखी की परिभाषा लिखेंगे कि ज्वालामुखी प्राय एक गोल या लगभग गोल आकार का एक छिद्र अथवा खुला भाग होता है, जिससे होकर पृथ्वी के अत्यंत तप्त भूगर्भ से गैस, जल, तरल लावा तथा चट्टानों के टुकड़ों से युक्त गर्म पदार्थ पृथ्वी के धरातल पर प्रकट होते हैं। इस प्रकार ज्वालामुखी घटना का सीधा संबंध पृथ्वी के विभिन्न गहिया, ठीक है, गहराइयों में होने वाली विशेष प्रक्रियाओं एवं घटनाओं से, ऐसी घटनाओं एवं उनके लिए जिम्मेदार शक्तियों के प्रभाव से वहाँ की पहले से ही विशेष चट्टानें पिघल जाती हैं। इन्हें पिघले हुए चट्टानी पदार्थों को मैग्मा भी कहा जाता है। आपने देखा होगा कि कहीं कहीं फोटो बना रहता है इस प्रकार का, ठीक है, फोटो बना रहा उसमें बहुत सारे, ठीक है, मैग्मा यानी कि बहुत सारे जैसे लावा टाइप का होता है, ठीक है, इसमें बहुत सारा आग का पूरा गोला रहता है, ठीक है, जिसको हम लोग ज्वालामुखी कहते हैं। भूफंतलन ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, देखिए ऊपर model paper में पूछा भी गया था, उसी का उत्तर है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला कोल्डरा कभी कभी आता है, भू अभिनत ये क्वेश्चन फंस जाता है तो लोग उत्तर में ज़्यादातर इसको भी आप लोग फोकस कर लेंगे, ठीक है। बलित पर्वत ये कभी कदार आता है, इग्नोर कर देंगे, ठीक है। चट्टान किसे कहते हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार परीक्षा में आ चुका, पक्का फंसेगा, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पृथ्वी सतह का निर्माण करने वाली रचना सामग्री को चट्टान कहा जाता है। सिंपल सा उत्तर रखेंगे, पृथ्वी सतह का निर्माण करने वाली रचना सामग्री को हम क्या कहते हैं, चट्टान कहते हैं। सिंपल सा उत्तर, बाकी आप लोग डिटेल में तैयार कर लेंगे। अग्नेय चट्टान बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, परतदार चट्टान बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुके हैं परीक्षा में, ठीक है, इनको जरूर आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। हमेशा चट्टान किसे कहते हैं, अग्नेय चट्टान और परतदार चट्टान, इन दोनों के बारे में आपको अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। हमेशा फंसते हैं। भूफंचलन ये तिलक कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। बलन क्या है ये भी कभी कदार आता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप अपने एग्जाम की तैयारी करेंगे, ठीक है। अपक्षय बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसका उत्तर नीचे दिया गया है, ठीक है। और जिन भी छात्रों की परीक्षा लगी है अपरदन, ठीक है, ये सब महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ आप सभी के एग्जामिनेशन के हिसाब से तैयार की गई है। इसमें दिए गए सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के नज़रिए से बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसको हम Telegram और व्हाट्सअप पे दोनों पे ये पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन जो छात्र ज्वाइन होकर हमें मैसेज करेंगे उन्हीं को हम प्रोवाइड करेंगे। और हाँ, बहुत सारे कमी छात्र होंगे जो यहाँ तक शायद वीडियो देख रहे होंगे, और अगर देख रहे हैं तो चैनल को यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। और कुछ कमेंट में भी लिख दिया करिए अपनी राय, कुछ अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो, ठीक है। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जय हिंद।